क्या हर राज्य में अखिलेश की पार्टी फिसड्डी साबित हो रही है? क्या किसी भी राज्य में सपा का उदय होना संभव नहीं है? क्या मजबूरी में कांग्रेस को सपा का साथ चाहिए? आखिर अखिलेश यादव की पार्टी हर राज्य में इतनी कमजोर क्यों होती जा रही है? इसके पीछे बड़ी वजह क्या है? इसी पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। नमस्ते, मेरा नाम श्रुति है और apna uttarpradesh न्यूज के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। लोकसभा चुनाव में यूपी जीतने वाले अखिलेश खुद को तीस मार खान समझ रहे थे, लेकिन जैसे ही हरियाणा और जम्मू कश्मीर के नतीजे सामने आए, वैसे ही सत्य, वैसे ही सबसे बड़ा सत्य अखिलेश के सामने आया। यूपी में तो हालत टाइट है ही भाई, अब अन्य राज्यों में भी हालत टाइट हो रही है अखिलेश की। यूपी में जब अखिलेश ने जीत दर्ज की थी तब बड़े ही आत्मविश्वास से बयान दे रहे थे, लेकिन जब से सपा की गंदी करतूत रोजाना सामने आनी शुरू हुई है तब से हर दिन अखिलेश कमजोर हो रहे हैं। इंडी गठबंधन में शामिल सभी पार्टियों ने हरियाणा विधानसभा चुनाव अलग अलग लड़ा, जिसका खामियाजा यह हुआ कि bjp ने सारे दावों और समीकरणों को ध्वस्त करते हुए हरियाणा में जीत की हैट्रिक लगा दी। जम्मू कश्मीर में सपा बीस सीटों पर लड़ी थी, लेकिन सोलह सीटों पर पांच सौ का आंकड़ा तक छू नहीं पाई। वहीं सपा कांग्रेस समेत सभी दलों के अलग अलग होकर चुनाव लड़ने की एक मुख्य वजह सीटों पर सहमति न बनना माना जा रहा है। कांग्रेस ने मध्य प्रदेश के बाद हरियाणा चुनाव में भी समाजवादी पार्टी को एक भी सीट नहीं दी। आखिर ऐसी क्या वजह है कि यूपी में ठीक सीट लाने वाले अखिलेश यादव के कंधों से कंधा मिलाकर चलने वाले rahul gandhi अन्य राज्यों में अखिलेश को बैसाखी का सहारा भी नहीं देते हैं। हरियाणा में सपा ने चुनाव नहीं लड़ा, जैसा कि आप जानते हैं, जबकि कांग्रेस सरकार बनाने से कोसों दूर रही है भाई। इसके कई कारण हैं, लेकिन सबसे मजबूत कारण है कि कांग्रेस के इंडी गठबंधन के दलों के साथ मिलकर चुनाव ना लड़ना। ये बड़ी वजह है जिससे कांग्रेस की हार हुई। यूपी के अलावा अन्य राज्यों में प्रमुख पार्टी कांग्रेस ही है, जैसा आप जानते हैं। कांग्रेस से ही सपा को सीटों की दरकार रहती है और ये कोई नया थोड़ी है भाई, कांग्रेस का नया थोड़ी है। कांग्रेस का बरसों से ऐसा ही व्यवहार रहा है भाई कि अगर कोई दल बहुत मजबूत स्थिति में होता है तभी उससे समझौता करती है भाई कांग्रेस, वरना सबको अपने अंडर में रखना चाहती है। इसी रणनीति पर कांग्रेस लगातार काम करती है। ये बात एकदम साफ है कि कांग्रेस के लिए सपा मजबूरी है। जी हाँ, कांग्रेस के लिए सपा एक तरीके से मजबूरी है भाई। कांग्रेस का यूपी में स्वार्थ है तो कांग्रेस ने सपा से समझौता कर लिया है। वहीं लोकसभा चुनाव में भी कांग्रेस को साथ लाने की सपा की मजबूरी थी। दोनों एक दूसरे के लिए मजबूरी है भाई, क्योंकि अगर सपा और कांग्रेस साथ ना आते तो मुस्लिम वोट बढ़ जाता, ऐसी स्थिति में सपा को नुकसान हो सकता था। देखिए, कांग्रेस को गठबंधन में कभी विश्वास नहीं रहा है। कांग्रेस मजबूरी में गठबंधन हमेशा से करती है। ऐसे में अगर कोई पार्टी वोटरों को छीन पाने में सक्षम है तभी कांग्रेस से कुछ मिल पाएगा। सपा ही नहीं, कांग्रेस पार्टी हर पार्टी के साथ यही करती है। सपा के साथ इकलौता नहीं कर रही है भाई ऐसा। कांग्रेस खुद की जरूरत के हिसाब से अन्य पार्टी से गठबंधन करती है, जरूरत ना होने पर साफ पल्ला भी झाड़ लेती है। यहां तक कि कांग्रेस पार्टी के नेता अपमानित करने वाले बयान तक देने लगते हैं। मध्य प्रदेश विधानसभा चुनाव में भी आपने देखा ऐसा ही हालत हुआ था। जो कांग्रेस के नेता थे वो अपमानजनक बयान दे रहे थे।
संगठनात्मक रूप से समाजवादी पार्टी अन्य राज्यों में मजबूत नहीं है। सपा की स्थापना करने वाले मुलायम सिंह यादव मूल रूप से यूपी के रहने वाले थे, इसलिए कह सकते हैं भाई कि यूपी में उनका ठीक ठाक जनाधार था और जो भी थोड़ी बहुत जनाधार जो अखिलेश यादव की बची है वो कहीं ना कहीं मुलायम सिंह यादव की वजह से ही बची हुई है अब तक। मुलायम सिंह यादव ने यूपी में कई बार सरकार बनाने के बाद अन्य राज्यों में अपनी पार्टी का विस्तार करने का सोचा था। इसी क्रम में मध्य प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो समेत मध्य प्रदेश हो, महाराष्ट्र हो, अन्य राज्यों में सपा ने जो है चुनाव लड़ा और सपा के सिंबल पर चुनाव जीतकर कैंडिडेट विधानसभा भी पहुंचे। लेकिन जिस तरीके से सपा अपने मूल वोट बैंक मुस्लिम यादव के बल पर यूपी में अपना जनाधार ठीक किया है, जिस तरीके से सपा ने, उसी तरह से अन्य राज्यों में अपना जनाधार जो है वो नहीं बना पाई है समाजवादी पार्टी, कभी नहीं बना पाई। अब देख रहे हैं क्या हाल है, हरियाणा में देख लीजिए, जम्मू कश्मीर में देख लीजिए। हरियाणा चुनाव में जिस तरीके से कांग्रेस ने जाट वोट बैंक को और bjp ने अन्य वोट बैंकों को सहेज लिया था, उसी तरह समाजवादी पार्टी अपने वोट बैंक को सहेज नहीं पाई। अब देखिए, इंडी गठबंधन की सबसे बड़ी कमी पता है क्या है? सबसे बड़ी कमी ये है भाई कि जहां जो पार्टी मजबूत है वहां दूसरी पार्टी को सीट ही नहीं देती है। कांग्रेस ने मध्य प्रदेश के बाद अब हरियाणा चुनाव में समाजवादी पार्टी समेत अन्य सहयोगी पार्टियों को सीट नहीं दिया। इसी तरह अब यूपी में दस सीटों पर उपचुनाव होने जा रहा है। अब यहाँ भी सीटों का मामला जरा फंस गया है। सपा एक भी सीट कांग्रेस को देने को तैयार नहीं है। छह सीटों पर सपा ने अपने उम्मीदवार उतारे हैं और चार सीट बची है। देखते हैं उसमें से एक भी सीट कांग्रेस को नसीब होती है या फिर नहीं। कुल मिलाकर ये बात तो एकदम साफ है भाई कि सपा हर जगह जो है अब कमजोर हो रही है, हर राज्य में कमजोर हो रही है। जम्मू कश्मीर और हरियाणा को तो भाई छोड़ दीजिए, उत्तर प्रदेश में ही जो सैंतीस सीट लाई थी समाजवादी पार्टी लोकसभा चुनाव में, और इस बार क्या हालत होने वाली है उपचुनाव में देखिए ना, उपचुनाव में हालत बहुत खराब होने वाली है समाजवादी पार्टी की। जीरो स्कोर आएगा इनका, जीरो सीट लाएंगे ये। ऐसा हम नहीं कह रहे भाई, ऐसा लोग कह रहे हैं, जानकार ऐसा बता रहे हैं, क्योंकि करतूत ऐसी आई है समाजवादी पार्टी की। करतूतें आपने देखी है भाई, रोजाना रोजाना खबर हम आपको बता रहे हैं, रोजाना वैसी ही खबरें आ रही है सपा के खिलाफ। वो हर दिन कोई ना कोई खबर आती है जो सपा के पार्टियों पर बड़े सवाल खड़े कर रही है, अखिलेश यादव पर सवाल खड़े कर रही है। कभी कोई गैंगरेप करते हैं तो कभी कोई दुष्कर्म करते हैं बच्ची के साथ, कभी किसी आ, नेता के घर से बच्ची का दुष बच्ची का शव मिलता है, जानबूझकर जबरदस्ती बच्ची के साथ घर का काम कराया जाता है, एक्स वाई जेड। ऐसी कई खबरें ऐसी हैं जो हम आपको रोजाना बता रहे हैं, जिससे आपको रूबरू हर दिन करवा रहे हैं। कुल मिलाकर देखा जाए भाई तो हर राज्य में ही समाजवादी पार्टी का कोई जनाधार बचा ही नहीं है। यूपी में थोड़ा बहुत जनाधार बचा था, वो भी मुलायम सिंह यादव की वजह से, उनके पिता की वजह से। लेकिन अब जिस तरीके से समाजवादी पार्टी बैकफुट पर आती नजर आ रही है, जिस तरीके से समाजवादी पार्टी के अंदर के जो नेता हैं, जो उनका दरिंदगी उनकी है, जो काला करतूत है उनका, वो कहीं ना कहीं अखिलेश यादव की मुश्किलें बढ़ा रहा है भाई। अखिलेश यादव की मुश्किलें रोजाना पैदा कर रहा है अखिलेश यादव के लिए मुश्किलें। तो इस बार का उपचुनाव कितना दिलचस्प होगा ये तो वक्त बताएगा, लेकिन दूसरी तरफ जिस तरीके से हरियाणा और जम्मू कश्मीर में, जिस तरीके से हरियाणा में तो भाई समाजवादी पार्टी ने एक सीट भी एक सीट पर भी चुनाव नहीं लड़ा, क्योंकि भाई कांग्रेस ने एक सीट दिया ही नहीं उनको। नब्बे सीटों में से एक सीट भी दे देते तो बात बन जाती। खैर वहां तो एक भी सीट नहीं दिया, लेकिन जम्मू कश्मीर में जिस तरीके से समाजवादी पार्टी को एक भी सीट नहीं मिली है, उससे कहीं ना कहीं समाजवादी पार्टी की मुश्किलें बढ़ रही है। और ये कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा भाई कि समाजवादी पार्टी जो अखिलेश यादव आत्मविश्वास के साथ एक साथ एक ओवर कॉन्फिडेंस के साथ आज कांग्रेस को कह रहे हैं भाई कि ओवर कॉन्फिडेंस ज्यादा था, आत्मविश्वास ज्यादा था, इस वजह से जो है हरियाणा में चुनाव हारे हैं, हरियाणा विधानसभा चुनाव हारे हैं कांग्रेस, समाजवादी पार्टी ऐसा कह रहे भाई। लेकिन समाजवादी पार्टी खुद इतने ज्यादा आत्मविश्वास में है, लोकसभा चुनाव में जब ये सीट जीते हैं, यूपी में सैंतीस सीटें जीते हैं भाई, ये आत्मविश्वास कहीं उस इस उपचुनाव में कहीं खो ना जाए भाई। इससे ज्यादा आत्मविश्वास घातक होता है, ये समझना चाहिए हर पार्टी को, चाहे वो समाजवादी पार्टी हो, चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो आम आदमी पार्टी हो, चाहे पूरा का पूरा विपक्ष हो। फिलहाल जिस तरीके से सपा हर राज्य में कमजोर हो रही है, उसको लेकर आप क्या सोचते हैं, हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। बहुत बहुत शुक्रिया।